नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने चैनल traders diary में। दोस्तों आप लोग कह रहे थे सनफ्लैग आयरन के ऊपर एक वीडियो बनाने को, और मैं आपके लिए एक डिटेल में वीडियो लेके आया हूं। दोस्तों मैंने कई बार ये इस स्टॉक का रिकमेंडेशन टीवी पर सुना है, कई चैनल्स के रडार पर ये स्टॉक होता है, कई एनालिस्ट के रडार पर ये स्टॉक होता है। ऐसा क्यों, ये आपको इसके काम से पता चल जाएगा। दोस्तों सनफ्लैग आयरन एक iron and steel manufacturing company है। इनके आयरन और स्टील के कई प्रोडक्ट आते हैं, जैसा कि हम देखते हैं पाइप, सरिया, रॉड, स्टेनलेस स्टील प्रोडक्ट्स बनाती है और भी बहुत सारे प्रोडक्ट बनाती है। दोस्तों हमने 10th 12th में पढ़ रखा था कि लोहा एक ही तरह का होता है, लेकिन जब आप देखेंगे तो लोहा कई तरह का होता है दोस्तों। और कार और डिफेंस का प्रोडक्ट बनाने के लिए अलग तरीके का लोहे का यूज होता है। तो ये कार और डिफेंस की स्टील बनाने के लिए टॉप क्लास कंपनियों में से एक जानी जाती है। मैं आपको एक बात बता दूं, अगर आपको ऑटो में अच्छी न्यूज आए या डिफेंस में अच्छी न्यूज आए तो आप इस स्टॉक में ट्रेडिंग कर सकते हैं। ये कंपनी इंडियन रेलवेज को भी स्टील एक्सपोर्ट करती है। दोस्तों ये एग्रीकल्चर के प्रोडक्ट्स बनाने के लिए स्टील एक्सपोर्ट करती है, जैसे कि ट्रैक्टर्स को बनाने के लिए स्टील, और जो खेती करने में जो इक्विपमेंट यूज होते हैं उसके लिए भी स्टील ये एक्सपोर्ट करते हैं। दोस्तों सनफ्लैग आयरन स्टील एक्सपोर्टिंग के साथ साथ कंपनी ऑटो कंपोनेंट्स भी बनाती है, जैसे बियरिंग और भी सारी चीजें बनाती है। दोस्तों अब आप पहले इसके क्लाइंट्स देखिए, आप क्लाइंट्स देख के चौकन्ने रह जाएंगे। दोस्तों ओरिजिनल इक्विपमेंट्स ये इन कंपनीज के लिए बनाती है, जैसे John Deere, Hyundai, Harley Davidson, Eicher Motor, Whale, Bharat Benz, Tata Motors, Volvo, Honda cars, Honda bikes, Suzuki, Yamaha, Mahindra, Nissan, Toyota, TVS, Maruti Suzuki, Indian Railways, Hero Group, General Motors, Ford, Bajaj, Ashok Leyland, Royal Enfield, ये सब इन नामी कंपनियों के लिए प्रोडक्ट बनाते हैं। दोस्तों ऑलमोस्ट सभी के लिए ये काम करते हैं। तो आप देख ही रहे हैं कि ये लगभग हर सेक्टर में इनका पार्टिसिपेशन है, हर सेक्टर में ये मौजूद है। लेकिन आप लोगों के मन में ये सवाल जरूर आ रहा होगा कि इतनी बड़ी कंपनी और स्टॉक इतना नीचे, और तो और ये स्टॉक चलता भी नहीं है। दोस्तों कंपनी ने केपेक्स बहुत बड़े पैमाने पे किया, जिसकी वजह से ये कंपनी चली नहीं, ये स्टॉक चला नहीं, सारा पैसा बिजनेस में लगा, जिसकी वजह से बैलेंस शीट में भी थोड़ा ऊपर नीचे हिसाब रहा। अब आज की डेट की बात करें तो ग्लोबल कमोडिटी ऊपर है। अगर steel sector में री रेटिंग देखने को मिलती है तो ये स्टॉक भी री रेट हो सकता है। और सबसे बड़ी बात, अब कंपनी लॉस से प्रॉफिट में आई है, जिसका असर स्टॉक पर जरूर दिखेगा। अब एक बार हम फंडामेंटल देख लेते हैं। दोस्तों डिलीवरी की बात करें तो रोज इस कंपनी में 40% से ऊपर की डिलीवरी उठती है शायद ही ऐसा कोई दिन होता होगा जिस दिन 40% से नीचे हमें डिलीवरी उठती दिखाई देती है। टेक्निकल इंडिकेटर्स की बात करें तो RSI neutral है, CCI neutral है, विलियम बोल रहा है ओवरसोल्ड जोन में है, money flow zone index neutral है। अब फाइनेंशियल इंडिकेटर्स देखें तो मार्केट कैप 1078 करोड़ है। दोस्तों मार्केट कैप बिल्कुल भी ज्यादा नहीं है। EPS देखें तो 4.49 है। दोस्तों बहुत कम स्टॉक ऐसे होते हैं जो स्टॉक 100 रुपए से नीचे काम कर रहे होते हैं और जिनका EPS 4.5 रुपए देखने को मिलता है। वहीं PE ratio देखें तो 13.34 है स्टॉक का और इंडस्ट्री PE इसमें दिखा नहीं रहा, लेकिन इंडस्ट्री PE 10 है और अगर दोनों को कंपेयर किया जाए तो स्टॉक महंगा नहीं है। बुक वैल्यू 57.47 पैसे है और स्टॉक इस रेट के आसपास ही ट्रेड कर रहा है। अब शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखें तो प्रमोटर की होल्डिंग 51.16% है। दोस्तों सबसे खास चीज ये शेयर होल्डिंग पैटर्न में देखने को मिली है कि आप फॉरेन प्रमोटर को देखिए, Daido steel company limited Japan, ये 10% कंपनी का शेयर होल्ड करते हैं। डाइडो जापान की एक बड़ी स्टील कंपनी है और इसका इस कंपनी में होना काफी बड़ी बात है और मुझे ऐसा लगता है कि इसका आपके पोर्टफोलियो में होना जरूरी है और कंपनी भी लॉस से प्रॉफिट में आ रही है। ग्लोबल कमोडिटी ने काफी वक्त अपना अंडर परफॉर्मेंस में गुजारा है और अब ये स्टॉक को बेनिफिट मिलेगा। और जिस कंपनी का रेवेन्यू 2000 करोड़ के ऊपर हो वो कंपनी इतने नीचे रेट पर ट्रेड नहीं करेगी, तो बहुत ही अंडर परफॉर्मिंग स्टॉक है और आप इसे लेकर चलें। कंपनी में सब कुछ ठीक है, बढ़िया है। कंपनी का ऑल टाइम हाई 100 रुपए है और शायद अब ये स्टॉक इस रेट को भी क्रॉस करने की तैयारी में है। और दोस्तों इंडिया चाइना पर जो इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ा रहा है उसका भी फायदा इस कंपनी को मिलेगा। स्टॉक काफी लो वैल्यू पर ट्रेड कर रहा है, ये तो अपने सेल से भी नीचे ट्रेड कर रहा है। मैं मार्केट कैप की बात कर रहा हूँ, सेल्स इसकी 2000 करोड़ है और मार्केट कैप सिर्फ 1000 करोड़ है, तो वैल्यू बहुत है इस स्टॉक में और आप इसे पोर्टफोलियो का हिस्सा बिल्कुल बना सकते हैं। अब दीजिए मुझे इजाजत, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।